दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का RealQuickAnalysis चैनल पर। चलिए अब जल्दी से देखते हैं हम अपने आज के रोचक RealQuickAnalysis को।
आज के इस वीडियो के स्पॉन्सर हैं श्रीकांत जी। हमें सपोर्ट करने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, हम सभी को पता है ताइवान का नाम सुनते ही चीन को चिनमिनी उठने लगती है। अभी दो दिन पहले की ही तो बात है जब चेक रिपब्लिक के एक नेता ने ताइवान की यात्रा क्या की तो चीन इतना तिलमिला उठा कि उसने पूरे यूरोपियन यूनियन को धमकी दे डाली। अमेरिका हो, भारत हो या दुनिया का कोई भी देश हो, जब भी वह ताइवान से हाथ मिलाने की कोशिश करता है तो चीन वन चाइना का घिसा-पिटा राग अलापने लगता है। लेकिन दो सितंबर को चीन की पीठ में बर्फीला खंजर घोंप दिया उसी के सदाबहार दोस्त पाकिस्तान ने। ताइवान न्यूज में छपी खबर के मुताबिक कायरो में पाकिस्तानी वाणिज्य दूतावास की अधिकारी ने ताइवान ट्रेड सेंटर की दहलीज पर माथा टेका और ताइवान के अधिकारियों से मुलाकात की। और इस मीटिंग का उद्देश्य था पाकिस्तान ताइवान के बीच ट्रेड रिलेशनशिप को कैसे बढ़ाया जाए। दरअसल पाकिस्तान जानना चाहता था कि उसके कौन से प्रोडक्ट की ताइवान के लोकल मार्केट में डिमांड हो सकती है। पाकिस्तानी अधिकारी ने ताइवान के अधिकारियों से मुलाकात तो कर ली और फिर तेजी में फोटो भी ट्वीट कर डाली, लेकिन थोड़ी ही देर में उनकी अकल ठिकाने पर आ गई और उन्होंने ट्वीट को डिलीट कर दिया। लेकिन तब तक तीर कमान से निकल चुका था। देख लीजिए आप, पाकिस्तान भी ताइवान के साथ ट्रेड बढ़ाना चाहता है। वो कहावत है ना कि बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया। पिछले सत्तर सालों में चीन के सैकड़ों बिलियन डॉलर डकारने के बाद भी पाकिस्तान की भूख नहीं मिटी और अब वह वन चाइना की पॉलिसी को भी ताक पर रखने लगा है। फिर भी यह सब देखकर चीन जहर का घूंट पीकर चुप बैठा है। वैसे चीन कर भी क्या सकता है? यह पाकिस्तान की फितरत बहुत पुरानी है। उसने जिस थाली में खाया है उसी में उसने हमेशा छेद किया है। अभी कुछ ही दिनों पहले पाकिस्तान में बवाल पैदा हो गया जब आर्मी के आला अफसर रहे चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर अथॉरिटी के चेयरमैन का काला कारोबार उजागर हो गया। इधर चीन ग्वादर को सिंगापुर बनाने के सपने देखता ही रह गया, उधर पाक आर्मी के अधिकारियों ने चाइनीज पैसे से अमेरिका में पिज्जा बेचने का कारोबार फैला लिया। चीन के पैसे से पाक आर्मी ने खूब गुलछर्रे उड़ाए हैं, यह तो आप सभी को पहले से ही पता है। लेकिन यह शायद पहली बार हुआ है जब पाकिस्तान ताइवान पर डोरे डालते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया हो। दुनिया भर के विद्वान कहते रहे कि चालबाज चीन बेचारा पाकिस्तान को कर्ज के जाल में फंसा रहा है, लेकिन असल में पाकिस्तान ने चीन को मौत के जाल में फंसा रखा है। वैसे भी पहाड़ों से ऊंची दोस्ती और समुद्र से गहरी दोस्ती, ये सब बातें हैं। बातों का क्या, रियलिटी में तो पाकिस्तान के लिए चीन की हैसियत एक मुर्गे से ज्यादा और कुछ नहीं है।
आइए देखते हैं दुनिया भर को आंखें दिखाने वाला चीन क्या पाकिस्तान को वन चाइना की पॉलिसी याद दिलाने की हिम्मत जुटा पाएगा।
सो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा, ये था हमारा आज का एनालिसिस। आई होप आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, साथ ही अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ आगे शेयर भी कीजिए। ऐसे ही और नए इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए, एनालिसिस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। लास्ट में इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।